Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में और आप इसके फॉर्म को कैसे अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन आपकी जारी की गई है, ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर राज्य विशेष शाखा राजस्थान जयपुर द्वारा जारी की गई है, जिसमें फ्रेंड्स कैनाल बॉय श्वान दल हेतु चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी के आठ पदों के लिए आपके यहाँ पर वैकेंसीज जारी की गई हैं, जिसमें फ्रेंड्स जनरल बीसी वर्ग व आपके एससी वर्ग के लिए जो वैकेंसीज हैं वो आपको यहाँ पर दी गई हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपका वेतनमान है वो आपका फ्रेंड्स बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ रुपये आपका यहाँ पर रहेगा, जिसमें जो ग्रेड पे है वो आपका सत्रह सौ रुपये यहाँ पर रहने वाला है। यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो नियत फिक्स मानदेय है वो बारह हज़ार चार सौ रुपये प्रति माह आपको मिलने वाला है। यहाँ पर फ्रेंड्स भारत का नागरिक होना आपका ज़रूरी है। आयु की बात करें तो अठारह से चालीस साल आपका एज क्राइटेरिया होना चाहिए एक एक दो हज़ार तेईस तक। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो कम से कम पाँचवीं क्लास पास आउट होना आपका ज़रूरी है और हिंदी का आपको यहाँ पर ज्ञान होना ज़रूरी है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपका कार्य अनुभव है, आपको कैनल की साफ सफाई सही रूप से करने आना चाहिए। इसका कोई सर्टिफिकेट आपके पास नहीं भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि उसकी आवश्यकता भी नहीं है। आपको फ्रेंड्स ये आना चाहिए, बस यही रिक्वायरमेंट आपकी यहाँ पर रहती है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपको आवेदन पत्र है वो आप एसएसओ के माध्यम से अप्लाई करेंगे। फीस यहाँ पर अस्सी रुपये है सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए, बीसी व अनुसूचित जाति वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए पचास रुपये आपकी फीस यहाँ पर रहेगी। तो ये फ्रेंड्स आपकी यहाँ पर जानकारी है जो कि आप चेक कर सकते हैं। इसका जो डायरेक्ट लिंक है वो आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर या फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाएंगे Jobrasta.com पर, वहां पर जाकर भी आप इसकी वैकेंसीज की डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है राजस्थान सिंगल साइन ऑन का, जहां से आप इसमें आवेदन करेंगे ऑनलाइन। अगर आप पहले से रजिस्टर हैं तो डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब आपके पास जन आधार है तो जन आधार से रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, गूगल है तो आप गूगल को सेलेक्ट कर लीजिए और इसके बाद फ्रेंड्स आप अपनी मेल आईडी से यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। मेल आईडी से लॉगिन करने के बाद आपको फ्रेंड्स से कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए आपको एसएसओ नेम ऑटोमेटिक यहाँ पर आपकी जो मेल आईडी होगी उसके अकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा। अगर आपका ये ग्रीन नहीं है, मतलब अवेलेबल नहीं है, तो आप इसे चेंज कर सकते हैं। अगर ये अवेलेबल भी है तब भी आप इसे चेंज करना चाहें तो भी आप इसे चेंज कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड कैसा होना चाहिए, तो पासवर्ड में फ्रेंड्स आठ से तीस करेक्टर का आपको ये रखना होगा और ये अल्फा न्यूमेरिकल पासवर्ड आप बनाएंगे, मतलब उसमें अल्फाबेट भी हो ए से लेके जेड तक और फ्रेंड्स उसमें आपके यहाँ पर नंबर्स भी हों जीरो से लेके नौ तक। तो इस तरह से कंबाइन कर कर एक पासवर्ड बनाइए। आपका मोबाइल नंबर या मेल आईडी कोई भी एक आपका यहाँ पर आ सकता है। मेल आईडी से रजिस्ट्रेशन किया है तो मेल आईडी आपकी आ जाएगी और उसके बाद आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन अपना कंप्लीट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद अब आपको इस लॉगिन वाले सेक्शन से फ्रेंड्स आपकी एसएसओ आईडी और जो आपने पासवर्ड बनाया होगा और जो एक कैप्चा कोड है ये डालकर आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आपका देखिए फ्रेंड्स जो डैशबोर्ड है ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको एक फोटो मिल रही होगी, साथ में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अपडेट प्रोफाइल का। तो आप यहाँ से अपने प्रोफाइल को अगर अपडेट करना चाहें तो कर सकते हैं, बाकी बिना अपडेट किए भी आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। पर अगर क्योंकि जो सिंगल साइन ऑन है वो फ्रेंड्स मल्टीपल टाइम आप रजिस्ट्रेशन नहीं करते हैं तो आप अपने प्रोफाइल को यहाँ से कंप्लीट ज़रूर कर लें। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर रिक्रूटमेंट पोर्टल का। अब रिक्रूटमेंट पोर्टल का एक ऑप्शन है कि रिक्रूटमेंट स्टैक टू का ऑप्शन है, तो आपको क्लिक करना है रिक्रूटमेंट स्टैक टू पर, क्योंकि जो भी पुलिस की वैकेंसी होती है वो आपको इन्हीं पर मिलती है। अगर ये आइकन नहीं मिलता तो फ्रेंड्स आपको देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है सिटीजन ऐप का, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर एक ऑप्शन है अदर ऐप्स का, आप इस पर क्लिक करेंगे और जितने भी आइकन्स होंगे वो सारे ओपन हो जाएंगे। अब आपको यहाँ पर सर्च करना है रिक्रूटमेंट स्टैक टू और आप इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट कीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए recruitment for class fourth kennel boy का आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा देखिए अप्लाई नाउ का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे अप्लाई करने के लिए। अब आपसे यहाँ पर कहा गया है please update details on one time registration page of recruitment portal profile. तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका वन टाइम जो आपका प्रोफाइल है वो आपको कंप्लीट करना होगा, तो आप इस ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका फ्रेंड्स जो ऑप्शन है ये ओपन हो जाएगा। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर पूछा जाएगा राजस्थान क्या रेजिडेंटल कैंडिडेट आप हैं या नहीं है। अगर आप राजस्थान के रेजिडेंटल कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर येस कर सकते हैं, और अगर राजस्थान के निवासी नहीं है तो आप सिंपली नो करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स अपना आधार कार्ड नंबर देंगे और उस पर एक ओटीपी जाएगी, वो ओटीपी आपको यहाँ पर वेरीफाई करनी होगी। अगर आप राजस्थान के निवासी हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं और आपका जो जन आधार है उसके थ्रू आप यहाँ पर जो अपना मेंबर्स हैं उसको फैच करके आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, या फ्रेंड्स आप यहाँ पर सिंपली आधार से डाटा लेना चाहें तो आप सिंपली यहाँ पर आधार कार्ड नंबर देंगे, उसके बाद सेंड ओटीपी करेंगे, ओटीपी को वेरीफाई करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आपका नाम, आपका gender, father name, date of birth, mobile number सब आपका यहाँ पर आ जाएगा और उसके बाद आप यहाँ से इसे वेरीफाई ओटीआर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपके क्वालिफिकेशन डिटेल्स का। अब इस क्वालिफिकेशन डिटेल में फ्रेंड्स सबसे पहले सेकेंडरी की डिटेल्स हैं, तो अगर आप दस दसवीं क्लास पास आउट हैं तो आप अपने बोर्ड को सेलेक्ट कर सकते हैं, सब्जेक्ट ग्रुप नॉट एप्लीकेबल रहेगा, ईयर ऑफ पासिंग आप यहाँ दे सकते हैं, रोल नंबर दे सकते हैं और उसके बाद अपनी डाटा को आप यहाँ पर फैच कर सकते हैं।
अगर फ्रेंड्स मान लीजिए दसवीं क्लास पास आउट नहीं है, आपको यहाँ पर कोई ऑप्शन और नहीं मिलता और ये आपका मैंडेटरी भी है, तो आप यहाँ पर सेकेंडरी की या इक्विवेलेंट की जगह आप यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो क्वालिफिकेशन है पांचवी जो रिक्वायर्ड मांगी गई है उसकी जानकारी आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो आपको देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो नाम है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जब अपना उत्तीर्ण होने का वर्ष आप सेलेक्ट कर लेंगे, आपका फ्रेंड्स जो रोल नंबर है वो आप यहाँ एंटर कर देंगे। इसके बाद आप क्लिक टू फैच यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स जो आपकी डाटा है वो फ्रेंड्स आपकी यहाँ पर फैच हो जाएगी। अगर ये फैच नहीं होती है उस कंडीशन में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो परिणाम है परसेंटेज, सीजीपीए, ग्रेड जो भी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। टोटल नंबर्स आप यहाँ पर दे सकते हैं। उसके बाद प्राप्तांक आप यहाँ पर दे सकते हैं, कितने नंबर्स आपने गेन किए हैं, आपकी परसेंटेज आ जाएगी। इसी तरह से फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इस डाटा को सेव एंड नेक्स्ट कर देना होगा। इसके बाद आएगा फ्रेंड्स आपका पर्सनल डिटेल सेक्शन। अब पर्सनल डिटेल सेक्शन में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जो नाम है वो आपको देना है। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए इस तरह से कीबोर्ड मिल जाता है, आप यहाँ पर जो आपका नाम है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी फ्रेंड्स से कोई प्रॉब्लम आती है नाम को एंटर करने में तो आप गूगल की हेल्प ले सकते हैं, ट्रांसलेटर की, और उसके बाद अपने नाम को यहाँ पर आप एंटर कर सकते हैं। या फ्रेंड्स अगर आप कंप्यूटर से फिल कर रहे हैं तो इस तरह का कीबोर्ड आपको देखने को मिल जाएगा। हिंदी इंडिक इनपुट टू सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो यहाँ पर कीबोर्ड है ये आपका यहाँ पर आ जाएगा। इस तरह से फ्रेंड्स आप यहाँ पर नाम लिखेंगे, आपके फादर नेम लिखेंगे, आपका जो मदर नेम है वो आपको देना है इंग्लिश में और उसके बाद मदर नेम देना है आपको हिंदी में। तो ये फ्रेंड्स बेसिक जानकारी है जो कि आपको यहाँ पर देनी होगी। मैरिटल स्टेटस आपका क्या है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। स्पाउस नेम है या नहीं है आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं अगर आप सिंगल कैंडिडेट हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपके अगर आप मैरिड कैंडिडेट हैं तो आप अपने स्पाउस नेम मतलब पति या पत्नी का नाम, आपका मैरिज रजिस्ट्रेशन नंबर, बच्चों की संख्या ये आपको यहाँ पर देनी होगी। कैटेगरी आप कौन सी है आपकी वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। स्पेशल एबल कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है, नहीं है तो आप नॉट एप्लीकेबल कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए रिलीजन सेलेक्ट करना है, बॉडी मार्क कोई कट का निशान, कोई मोल, कोई बन का निशान है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं है तो आप यहाँ पर नो मार्क की एंट्री कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स इस डाटा को आप यहाँ से भी सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद आएगा फ्रेंड्स आपका देखिए एड्रेस सेक्शन। अब एड्रेस सेक्शन में आपका पूरा एड्रेस जो भी है, permanent address, line one, line two, line three, आपका सिटी या विलेज कौन सा है, स्टेट कौन सा है, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, पिन कोड क्या है, ये आपको देना होगा। अगर ये दोनों सेम है आपका परमानेंट और कॉरेस्पॉन्डेंस तो आप सेम इस पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे और यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। सेव करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन है डोमिसाइल का। अब आपका जो एरिया है वो कौन सा है, टीएसपी है, सहरिया है, अगर इनमें से नहीं है अदर स्टेट कैंडिडेट अगर आप हैं तो आप नन सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर नेशनलिटी, आपका होम स्टेट, होम डिस्ट्रिक्ट, इसके अलावा आपकी तहसील या सिटी कौन सी है, विलेज है तो विलेज सेलेक्ट कीजिए, सेटल्ड हुए हैं इंडिया में किसी अदर कंट्री से तो आप येस या नो कर सकते हैं। और उसके बाद इस डाटा को भी सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। और उसके बाद एडिशनल कैटेगरी में अब आप देखिए एक्स सर्विसमैन है, स्पोर्ट्स पर्सन है, एनसीसी कैडेट इंस्ट्रक्टर है, एक्स प्रिजनर है या एग्जिटिंग स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो आप येस या नो कर सकते हैं।
डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं तो भी आप यहाँ पर यस या नो कर पाएंगे, या फिर इनमें से कोई भी ऑप्शन अगर आपका एप्लीकेबल है तो आप टिक कीजिए, नहीं तो ब्लैंक छोड़कर सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स जब आपका वन टी आर जो ओ टी आर सिस्टम है वो आपका कंप्लीट हो जाएगा, इसके बाद अब आपको अप्लाई नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे और इन चार स्टेप में आपको फॉर्म को कंप्लीट करना होगा। यहाँ पर देखिए जो आपकी जानकारी है वो आपको ऑटोमेटिक फिलअप मिलेगी, क्योंकि आप ओटीआर फिल करते समय आपने जानकारी फिल की होगी। तो आपको बस एक बार चेक करना है, जिन पर फ्रेंड्स आपको यहाँ पर डार्क मिल रहा है इनको आप एडिट नहीं कर सकते, बाकी आप यहाँ पर इन चीज़ों को आप यहाँ पर एडिट यहाँ पर भी कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए अगर आप यहाँ पर बिलोंग करते हैं शेड्यूल एरिया मतलब टीएसपी एरिया से तो ही आप यहाँ पर यस करें। अगर आप नॉन टीएसपी एरिया फिर अदर स्टेट कैंडिडेट है तो आप सिंपली नो करेंगे। अगर आप यस करते हैं तो जो नेक्स्ट सेक्शन होगा उसमें आपको अगर आपका डिस्ट्रिक्ट या स्टेट नहीं मिलता तो आपको सिंपली यहाँ पर नो ही करना होगा। इसके अपने एड्रेस को आप एक बार वेरीफाई कर लें। इसके बाद आपका नियरेस्ट पुलिस स्टेशन कौन सा लगता है वो आपको यहाँ देना होगा और इसके बाद आप इस सेम एज अबाउ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आएगा नेक्स्ट ऑप्शन पर्सनल डिटेल का, तो नेशनलिटी आपका होम स्टेट होम डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप यहाँ पर देखिए एक्स सर्विसमैन है तो यस या नो कर सकते हैं। फैमिली इनकम ढाई लाख से कम है तो यस कीजिए, नहीं है तो आप सिंपली यहाँ पर नो कर देंगे। अगर आप यहाँ पर यस करते हैं तो बाद में आपको फ्रेंड्स आपका आय प्रमाण पत्र भी शो करना होगा। कोई क्रिमिनल केस आपके खिलाफ है या नहीं है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आएगा फ्रेंड्स आपका क्वालिफिकेशन सेक्शन। अब देखिए क्वालिफिकेशन सेक्शन में आपका फ्रेंड्स देखिए जो सेकेंडरी है ये आपका नॉट एप्लीकेबल है, जिसमें आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं रोल नंबर परसेंटेज वगैरह आपका यहाँ पर आ जाता है। अब आपको यहाँ पर देना है फिफ्थ क्लास की जानकारी, तो आप चाहें तो यहाँ पर भी सब्जेक्ट ग्रुप जो है इसमें आप नॉट एप्लीकेबल लिख सकते हैं, या फ्रेंड्स आपके जो सब्जेक्ट्स हैं आप उनकी एंट्री कर देंगे। इसके बाद अपने बोर्ड का नाम दे दीजिए, अगर बोर्ड नहीं है तो आप सिंपली यहाँ पर अपने स्कूल का नाम दे सकते हैं। आपका रोल नंबर आपको देना होगा, आपका रिजल्ट किस तरह का है वो आपको देना है, आपका फ्रेंड्स उत्तीर्ण होने का वर्ष कौन सा है वो आपको यहाँ पर देना होगा, तो यहाँ पर उत्तीर्ण होने का वर्ष आपको देना है। इसके बाद आपकी परसेंटेज कितनी बनी है वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको अपलोड करने हैं फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर, जो कि जेपीजी फॉर्मेट में आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। तो फ्रेंड्स फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर का आपको यहाँ पर देखिए जेपीजी फॉर्मेट में साइज आपको दिया गया है, इस साइज में आप इसे अपलोड करेंगे। आइडेंटिफिकेशन मार्क में कोई भी कट का, कोई मोल, कोई बर्न का निशान आपके चेहरे हाथ पैर पर है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं है तो आप नो मार्क की एंट्री करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपके एप्लीकेशन प्रीव्यू का, मतलब यहाँ पर जो भी डिटेल्स आपने अभी तक फिल की है वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अभी आपका यहाँ पर देखिए जो नंबर्स हैं, जो आपका एप्लीकेशन नंबर है वो जनरेट नहीं हुए हैं। ये कब जनरेट होंगे? जब आप यहाँ पर अपनी एप्लीकेशन फीस को पे कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे और नीचे आने पर आपको यहाँ से इस डाटा को डिक्लेयर करना है। डिक्लेयर करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए अपडेट का ऑप्शन मिलता है। अगर कोई गलती है तो आप उसे अपडेट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे फाइनल सबमिट कर देंगे।
फाइनल सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स अब आपके सामने ओपन होगा आपका पेमेंट गेटवे, मतलब आपको जो पेमेंट करना है वो फीस आपको यहाँ पर शो करेगी। इसके लिए आपको नीचे आना है, पे फी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। यहाँ पर आपका एग्रीगेटर ऑप्शन है, जैसे नेट बैंकिंग, आप नेट बैंकिंग सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप एग्रीगेटर को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पर फ्रेंड्स इनमें से कोई भी एक ऑप्शन जो भी आप यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहें वो आप कर सकते हैं और पे नाउ पर क्लिक आप कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने कार्ड डिटेल्स को यहाँ पर फिल कर सकते हैं और उसके बाद अपने पेमेंट को वेरीफाई कर सकते हैं। एक बार आपका पेमेंट वेरीफाई हो जाएगा उसके बाद अपना फाइनल प्रिंट आउट निकालकर अपने पास आप रख सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की राजस्थान पुलिस की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो कि फ्रेंड्स कैनल बॉय स्वान दल हेतु चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी के लिए जारी की गई है। इसका फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है। बाकी की जानकारी आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta.com पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये अपडेट पसंद आया है, आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो friends like subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Last thanks for watching.